jail me kediyo ko kesa khana milta hai और उसको बेहतर बनाने के लिए कैदी क्या क्या करते हैं, यह जानना आपके लिए इसलिए जरूरी है क्योंकि काफी सारे लोग ऐसे होते हैं कि अगर उनके खाने में थोड़ा सा भी नमक ज्यादा हो जाता है तो वो घर में कोहराम मचा देते हैं या फिर खाने को फेंक देते हैं। तो अगर आपको पता होगा कि जेल में लोग ऐसा खाना भी खाते हैं तो इससे आपको खाने की कदर रहेगी। तो चलिए जानते हैं। जेल में रोजाना एक टाइम पर ब्रेकफास्ट और दो टाइम पर खाना मिलता है। ब्रेकफास्ट की बात करें तो इसमें चाय मिलती है, क्योंकि ये सरकारी चाय होती है इसलिए इसमें दूध ढूंढने से भी आपको नहीं मिलेगा। चाय के साथ में डेली अलग अलग नाश्ता दिया जाता है, जिसमें एक दिन उबले हुए चने मिलते हैं जो कि काफी अच्छे होते हैं। उबले हुए चने सुबह में खाना हेल्थ के लिए काफी फायदेमंद रहता है। और दूसरे दिन दलिया मिलता है और तीसरे दिन ब्रेड मिलते हैं। अगर खाने की बात करें तो खाना सुबह 10 से 11 बजे के बीच में आ जाता है। हर एक कैदी को चार रोटी, कुछ चावल, दाल और एक सब्जी दी जाती है। सब्जी ज्यादातर वही मिलती है जो उस समय बाजार में सबसे सस्ती मिलती है। सब्जी में मसाले बिल्कुल कम होते हैं। दाल में दाल आपको ढूंढने से भी नहीं मिलेगी, उसमें काफी ज्यादा पानी होता है। कैदी उसे खाने के लिए उसको थोड़ी देर के लिए रख देते हैं, जिससे दाल नीचे बैठ जाती है और उसके बाद थोड़े पानी को बाहर निकाल देते हैं और फिर उसे खाते हैं। खाने की मात्रा की बात करें तो यह ठीक ठाक होती है। इसमें एक नॉर्मल आदमी का पेट आसानी से भर जाता है, लेकिन अगर किसी कैदी का पेट इस खाने से नहीं भरता है तो वह अलग से लिखवा सकता है कि इतने खाने में मेरा पेट नहीं भरता है, तो उसको डबल खाना दे दिया जाता है। इसके बाद शाम का खाना मिलता है जो कि शाम के चार से पाँच बजे के बीच में दिया जाता है। शाम के खाने में चावल नहीं होते हैं, सिर्फ रोटी होती है और हर कैदी को छह रोटी के साथ में दाल दी जाती है और शाम के खाने में भी कोई ना कोई सब्जी जरूर होती है। खाना क्योंकि चार से पाँच बजे के बीच में ही बांट दिया जाता है तो कुछ लोग तभी खा लेते हैं क्योंकि उस टाइम पर खाना गर्म होता है और कुछ लोग रात के आठ से नौ बजे के बीच उस खाने को खाते हैं जब तक वो काफी ठंडा हो जाता है। जेल के खाने की क्वालिटी काफी कमजोर होती है। उस खाने को देख करके बाहर के खाने की काफी याद आती है कि बाहर हम अच्छे खासे खाने को फेंक देते थे, कैसे नखरे दिखाते थे और कैसे हम अच्छे खासे खाने की रिस्पेक्ट नहीं करते थे। इस खाने को थोड़ा बेहतर बनाने के लिए कैदी काफी सारी चीजें करते हैं, जैसे कि जब उनसे मिलने वाले आते हैं तो उनसे सब्जियां मंगवा लेते हैं, जैसे गाजर, मूली, खीरा और मिर्ची, प्याज वगैरह। उनसे सलाद बना लेते हैं और उसके साथ खाते हैं और कैंटीन से नमकीन लेकर उसे सब्जी में डाल लेते हैं और फिर उससे खाना खाया जाता है तो वह काफी बेहतर हो जाता है। इसके अलावा जेल कैंटीन में दूध, दही, नमकीन, बिस्कुट और भी खाने की चीजें मिलती है जिसे कैदी खरीद सकते हैं। अगर मैं एक लाइन में कहूँ कि जेल में खाना कैसा दिया जाता है तो इसका जवाब होगा जैसा खाना डॉक्टर अपने मरीजों को देने के लिए कहते हैं बिल्कुल वैसा ही खाना जेल में कैदियों को दिया जाता है। इस खाने की खास बात यह होती है कि इस खाने को खाने के बाद कैदी ज्यादा बीमार नहीं होते हैं, क्योंकि इस खाने में एक तो तेल नहीं होता है और मिर्च भी नहीं होती है। तो खाने में जब तेल नहीं होगा, मिर्च नहीं होगी तो उससे बीमारियां कम से कम होगी। जेल का यह खाना काफी सारे कैदियों को काफी अच्छे तरीके से लग भी जाता है, इसलिए काफी सारे लोग जो जेल में काफी दुबले पतले आते हैं वो काफी मोटे ताजे होकर जेल से निकलते हैं। तो इसलिए कहते हैं कि खाने की कभी भी बुराई नहीं करनी चाहिए, जो भी मिले जैसा भी मिले आदर के साथ उसे खाना चाहिए और जो खाना बच जाता है उसको कभी भी कूड़ेदान में नहीं फेंकना चाहिए, बल्कि किसी को दे देना चाहिए या फिर जानवरों को खिला देना चाहिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि अब आप समझ गए होंगे कि जेल में कैदियों को किस तरह का खाना मिलता है। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।